यूपीएससी ने सिविल सर्विस फाइनल एग्जाम के रिजल्ट डिक्लेयर कर दिए हैं और इस बार पहले तीन स्थानों पर लड़कियों ने ही कब्जा हासिल किया है। श्रुति शर्मा जो कि टॉपर रही हैं, पहले स्थान उन्होंने हासिल किया है। सबसे पहले श्रुति, आपको शुभकामनाएं। लेकिन देखा जाता है कि लाखों छात्र परीक्षा देते हैं, लेकिन वाकई बहुत कम लोग सफल हो पाते हैं। कितने सालों का संघर्ष रहा और आप कैसा महसूस कर रही हैं?
मेनली तो मैंने ग्रेजुएशन के बाद प्रॉपरली पढ़ना शुरू किया था, तो उसके बाद से काफ़ी uh, लंबा सफ़र रहा है, ऊपर नीचे रहे हैं लगातार, बट फाइनल रिज़ल्ट अच्छा रहा है तो मैं खुश हूँ।
आ, कितनी सालों की, क्योंकि पहले ही आपने कहा कि आप पहली बार में सफल नहीं हो पाई थी, आ, किस तरीके से परीक्षा की तैयारी की थी? आ, क्या, क्योंकि अधिकतर छात्र ट्यूशन कोचिंग का सहारा लेते हैं, किस तरीके की पढ़ाई रही और कितने सालों से ये संघर्ष रहा, कब से सपना देखा हुआ था कि यूपीएससी का एग्जाम क्लियर करना है?
Uh, पहला पहला मैंने कोचिंग लेने की शुरुआत की थी, पर वो मुझे इतना ज़्यादा उस समय मैंने ढंग से मैं पढ़ भी नहीं रही थी और ध्यान भी इतना ज़्यादा नहीं था। उसके बाद फिर आकर मैंने ग्रेजुएशन के बाद प्रॉपरली पढ़ना शुरू किया था। फिर मैंने पहला अटैम्प्ट दिया था, पहले अटैम्प्ट में नहीं हो पाया था, वो मीडियम का कुछ इशू हो गया था, और दूसरे अटैम्प्ट में फाइनली थोड़े और मैंने जो एरियाज थे उन पर काम किया था, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस की थी और फाइनली ये रिज़ल्ट मिल पाया।
आपने बताया कि आपका इंटरव्यू खराब हो गया था, कैसा महसूस कर रही थी उस समय? लगता था कि पहला स्थान हासिल कर पाएंगी?
इंटरव्यू मतलब ख़राब तो नहीं बोलूँगी, पर जितना मेरी उम्मीदें थी उतना अच्छा नहीं गया था, तो मुझे इतनी अच्छी फीलिंग नहीं आई थी। पर uh, पहली इस, उसी के बाद स्पेशली पहली रैंक की इतनी उम्मीद नहीं थी, क्योंकि मुझे लगा था कि इंटरव्यू की वजह से नीचे चीज़ें चली जाएंगी, अब मार्क्स कम हो जाएंगे, तो काफ़ी एक प्लेजेंट सरप्राइज़ था कि फर्स्ट रैंक आई।
आप पहला कार्य क्या होगा, क्योंकि आपको एक क्षेत्र दिया जाएगा, उस क्षेत्र में सबसे पहला कार्य क्या करेंगे? क्योंकि हर एक शख्स सोचता है कि क्षेत्र के विकास के लिए काम किया जाए, खासतौर पर आपने क्या सोचा है?
ठीक है, ठीक है। अ, सबसे पहला क्षेत्र, कुछ कई क्षेत्र हैं जिनमें मैं काम करना चाहूँगी, पर शिक्षा और, और महिला सशक्तिकरण।
एक मोटिवेशन की बहुत ज़रूरत होती है, कोई भी एग्ज़ाम पास करने के लिए मोटिवेशन अगर किसी परिवारजनों का मिल जाए तो बेहद ज़रूरी होता है कि किसका मोटिवेशन परिवार में रहा।
परिवार में दोनों पेरेंट्स का, मम्मी का मोटिवेशन, नानी नानी भी चाहती थी कि मम्मी जो हैं वो आईएएस की तैयारी करें, तो वो किसी वजह से नहीं कर पाई थी, तो उनकी भी खुशी देखकर आज मुझे काफ़ी खुशी हुई और पेरेंट्स एक मोटिवेटिंग फैक्टर रहे हैं।
तो बिल्कुल पेरेंट्स ने काफ़ी साथ श्रुति का दिया और श्रुति ने देश में पहला स्थान यूपीएससी की परीक्षा में हासिल किया है। कैमरा मुकेश चंद्रा के साथ अनमोल कुमार, Total Tv Delhi.